दोस्तों GoDaddy से लिया हुआ डोमेन नेम को आज अपन रिन्यू करने के तरीके देखेंगे तो सबसे पहले अपन GoDaddy को में लोग इन कर लेते हैं इस तरह से अब यूजर नेम और पासवर्ड यहां पर एंटर करते हैं और फिर Sign In बटन पर क्लिक करते हैं अब यहां पर आपका डोमेन नेम के लिस्ट दिखाई देगी जहां के जहां पर आपको डोमेन के सामने रिन्यू को बटन दिख रहा होगा वहां पर क्लिक कर देना है इस तरह से अब फिर से डोमेन नेम आ गया तो डोमेन नेम के सामने वाले बॉक्स को इस्टे से क्लिक कर देना और एड टू काट पर क्लिक कर देना और यहां पर आपके पेमेंट कितने लगेंगे कितना प्राइस लगे रिन्यू को सब दिखाए दे जाएगा किते साल के लिए रिन्यू करना है एक साल दो साल यह सब स्टे लेक्ट कर सकते हैं तो मैं भी एक साल के लिए करता हूँ और फिर कंटीनु़ टू काट में क्लिक कर देंगे अब यहां पर फाइनल इस्टेफ आ गया जहां पर आपको I am to ready to pay पर क्लिक कर देना है और आपको पेमेंट 35 सेलेक्ट करके पेमेंट कर देना है और इस तरह से आप अपने डोमिनियम को रिन्यू कर सकते हैं बिना किसी परिसानी के यह प्रोसेस आप मुबाइल से भी कर सकते हैं लेकिन मुबाइल में वीडियो बनाता है तो कुछ स्क्रीन सेट नहीं होपाता फ्रेंट वास इतना इस वीडियो मताँ वीडियो देने हैं पहले बाद